हेलो स्टूडेंट्स, अपने पिछले लेक्चर में मैंने आपको मॉडुलस इनइक्वलिटी का बेसिक पढ़ाया था कि यार मॉडुलस इनइक्वलिटी का बेसिक क्या है। अब हम यहाँ देखेंगे उससे रिलेटेड कुछ और प्रॉब्लम्स कि भाई कुछ प्रॉब्लम्स हम मॉडुलस इनइक्वलिटी में किस किस तरीके की हमारे पास बन सकती हैं। ठीक है, उस चीज़ को हम यहाँ देखेंगे। जैसे सपोज करिए हमारे पास एक क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर वन है कि मॉड एक्स माइनस वन का होल स्क्वायर, या फिर ये क्वेश्चन है x माइनस वन का square plus mod of x minus one minus six less than equal to zero. ठीक है, कि x माइनस वन का whole square plus mod x minus one minus six less than equal to zero, इस इनइक्वलिटी को कैसे सॉल्व करना है। अब देखो, इस इनइक्वलिटी को सॉल्व करने के लिए x माइनस वन के होल स्क्वायर को, x माइनस वन के होल स्क्वायर को क्या हम मॉड x माइनस वन का स्क्वायर लिख सकते हैं? क्या ये दोनों बातें बराबर होती हैं? यस, ये दोनों बातें बराबर होती हैं। ये दोनों बातें बराबर होती हैं तो ऐसा करो मॉड x माइनस वन को t मान लो यार फॉर द टाइम बीइंग। तो ये हमारे पास क्या हुआ, t square plus t minus six less than equal to zero. अब t square plus t minus six less than zero, तो इसके फैक्टर क्या हुए, t plus three into t minus two less than equal to zero. Wavy curve से इसका अगर देखें आंसर कि भाई इसका वेवी कर्व से ये माइनस थ्री है, ये टू है, ये वेवी कर्व बनेगा, ये पॉजिटिव, ये नेगेटिव, ये पॉजिटिव आएगा। हमें क्या चाहिए, नेगेटिव चाहिए। तो नेगेटिव का आंसर क्या होगा, माइनस थ्री से टू। इसका मतलब t जो कि मॉड x माइनस वन था वो माइनस थ्री से टू के बीच में होना चाहिए। अब mod x minus one minus three से बड़ा कब होगा, ऑलवेज। कब होगा, ऑलवेज। कि भाई ये तो ऑलवेज है, तो जो ऑलवेज है उसको लिखते नहीं है। बचा क्या, x minus one less than equal to two. तो x माइनस वन, भाई x minus one lie between minus two से प्लस टू, कि भाई x minus one minus two से प्लस टू हो जाएगा। अब x minus one minus two से प्लस टू हो गया तो x अपने पास ये वन इधर जाएगा तो माइनस वन होगा और ये थ्री। तो what should be the answer of this problem, minus one से थ्री। लड्डू क्वेश्चन। चलिए और क्वेश्चन देखते हैं कि भाई और क्वेश्चन हमारे पास क्या हो सकता है। मैं अलग अलग वैरायटी कराऊंगा अब यहाँ पे आपको, है ना, कि भाई अलग अलग वैरायटी हैं कि अलग अलग वैरायटी को हम कैसे देखें कि भाई अलग अलग वैरायटी में क्या हो सकता है। जैसे हमारे पास है, मान लीजिए क्वेश्चन नंबर टू है, mod two x minus one upon x plus one is less than equal to two. Let's say we have this problem कि mod two x minus one upon x plus one less than equal to two. अब देखो यार, यहाँ पे इस क्वेश्चन को करने के लिए मॉड ऑफ समथिंग टू से छोटा है, तो ये चीज़ माइनस टू से टू, भाई two x minus one upon x plus one minus two से टू के बीच में होनी चाहिए। एक बार इसको सॉल्व करेंगे, एक बार इसको सॉल्व करेंगे और दोनों का क्या ले लेंगे, इंटरसेक्शन। एक तरीका तो ये है, दूसरा कोई तरीका है क्या? आप इसे देखोगे तो पाओगे थोड़ा बड़ा पेट रहा है ये क्वेश्चन। आप इसको देखोगे ना और करोगे तो पाओगे कि सर यार ये तो थोड़ा सा बड़ा लेंदी हो गया है क्वेश्चन इस तरीके से। तो कोई स्मार्ट मेथड नहीं है क्या आपके पास? स्मार्ट मेथड भी है भाई, लेंदी है तो स्मार्ट मेथड भी है। जैसे उसके लिए थोड़ी प्रॉपर्टी पता होनी चाहिए। क्या प्रॉपर्टी पता होना चाहिए कि जैसे mod of A upon B क्या होता है, mod A upon mod B होता है क्या? भाई mod of A upon B, mod A upon mod B होता है क्या? हाँ है ना, यस, ये मैंने पढ़ा चुका हूँ। तो mod of A upon B, mod A upon mod B होता है, तो mod of A upon B को हम लिख सकते हैं mod two x minus one upon mod x plus one less than equal to two. ये मैंने इसे लिख लिया। एक्स प्लस वन उधर गया, ये जो, हाँ ये सॉरी इधर जाने से पहले ये जो मॉड एक्स प्लस वन है ये पॉजिटिव है, क्या इससे मैं क्रॉस मल्टीप्लाई कर सकता हूँ? भाई मॉड एक्स प्लस वन से क्रॉस मल्टीप्लाई धुआं धुआँ कर सकते हैं, नहीं कर सकते? कर सकते हैं कि भाई इससे मल्टीप्लाई कर दो, बस ये लिख लेना कि x is not equal to minus one, कि भाई डिनोमिनेटर जीरो नहीं होना चाहिए। तो हम उसको उधर ले गए तो ये हमारे पास आ गया क्या, mod two x minus one less than equal to two times mod x plus one. अब देखो ये भी पॉजिटिव और ये भी पॉजिटिव, दोनों साइड पॉजिटिव, भाई ये भी पॉजिटिव है और ये भी पॉजिटिव है, दोनों साइड ही पॉजिटिव है। दोनों साइड पॉजिटिव हो तो हम क्या कर सकते हैं, इस स्क्वायर, तो हम इसका स्क्वायर कर लेते हैं। तो टू एक्स माइनस वन का स्क्वायर क्या होगा, four x square minus four x plus one, ये इसका स्क्वायर होगा। और उधर स्क्वायर करोगे तो टू का square four x square plus two x plus one, तो four x square four x square cancel out हो गया, भाई four x square four square cancel out हो गया। और यहाँ पे four into two eight x, ये आ गया ट्वेल्व एक्स और ये आ गया माइनस थ्री।
भाई ये प्लस वन है, ये प्लस फोर है, फोर इधर जाएगा तो ये माइनस थ्री आ जाएगा। ट्वेल्व से डिवाइड कर देते हैं तो x is greater than minus one by four, कि x अपना माइनस वन बाई फोर से बड़ा होना चाहिए, कि x is greater than minus one by four. Yes और नो, कि x minus one by four से बड़ा होना चाहिए। अब x minus one by four से बड़ा होना चाहिए, क्या इस रोड़े में माइनस वन आ रहा है क्या? कहीं पे भी बताओ भैया, कहीं यहाँ माइनस वन आ रहा है क्या? नहीं आ रहा, नहीं आ रहा तो बस सही है। तो x minus one by four से बड़ा होना चाहिए, तो आंसर क्या हो गया, माइनस वन बाई फोर से लेके इन्फिनिटी। ये इस क्वेश्चन का आंसर हो गया। ठीक बात, मज़ा आया इस क्वेश्चन में। चलिए और देखते हैं और किस तरह का क्वेश्चन हमारे पास हो सकता है। ठीक, मॉडुलस इनइक्वालिटी में जैसे प्रॉब्लम नंबर थ्री देखते हैं कि भाई प्रॉब्लम नंबर थ्री किस तरह की हो सकती है, कि जैसे mod x minus one plus mod x minus three plus mod x minus five, और इसको हम लिख लेते हैं ग्रेटर देन इक्वल टू ट्वेल्व, कि भाई इस इनइक्वालिटी का सॉल्यूशन क्या होगा। Mod x minus one plus mod x minus three plus mod x minus five. अब देखो यहाँ पे तीन तीन मोड हैं, ये भी मोड है, ये भी मोड है, ये भी मोड है। तीनों मोड को खोलो फिर सॉल्व करो, तीनों मोड को खोलें और फिर सॉल्व करें। जैसे ये कहाँ पे जीरो है वन पे, ये कहाँ पे जीरो है थ्री पे, ये कहाँ पे जीरो है फाइव पे। ठीक बात, तो इनमें इंटरवल बनेंगे। कौन सा इंटरवल बनेगा भाई, इसे खोलने के लिए कैसे बनेगा? एक होगा x अगर फाइव से बड़ा है, दूसरा होगा x अगर फाइव से छोटा है और थ्री से बड़ा है, और तीसरा होगा x अगर थ्री से छोटा है और वन से बड़ा है, और चौथा होगा x अगर वन से छोटा है। ठीक बात, इस वन को इधर ले लेते हैं, कोई बात नहीं, कहीं भी ले लो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा उससे। चलिए, तो x five से बड़ा है, x three से फाइव, एक्स वन से थ्री और एक्स वन से छोटा है। अब हर एक इंटरवल में हमें मोड खोलना है। पहले तो x अगर फाइव से बड़ा है तो ये कैसा पॉजिटिव, ये कैसा पॉजिटिव, ये कैसा पॉजिटिव। तो x minus one plus x minus three plus x minus five greater than twelve हो गया क्या? यस और नो। अब यहाँ पे x x x हो गया थ्री एक्स, x x x कितना हो गया थ्री एक्स, पाँच और तीन आठ और एक नौ, नाइन उधर गया तो नाइन प्लस ट्वेल्व कितना हो गया ट्वेंटी वन, तो x greater than equal to seven आ गया। अब देखो x five से बड़ा है तो x greater than equal to seven आ रहा है, क्या ये एक्सेप्टेबल सॉल्यूशन है? यस, ये एक एक्सेप्टेबल सॉल्यूशन है। तो इस केस में आंसर आया सेवन से लेके इन्फिनिटी।
इस केस में आंसर क्या आया, सेवन से लेके इन्फिनिटी। ठीक है, अब इसकी बात करते हैं, x अगर थ्री से फाइव के बीच में है तो बेटा थ्री से फाइव के बीच में है मतलब थ्री से बड़ा है, थ्री से बड़ा है तो ये कैसी चीज़ है, पॉजिटिव, ये कैसी चीज़ है, पॉजिटिव, लेकिन ये चीज़ कैसी है, नेगेटिव। तो ये चीज़ पॉजिटिव है तो x minus one खोलो, वो चीज़ पॉजिटिव है तो x minus three खोलो, ये चीज़ नेगेटिव है तो माइनस एक्स प्लस फाइव खोलो, that should greater than twelve कर दो। <clears throat> तो x x उड़ा, ठीक है, और x minus four plus five, तो x plus one हो गया, x plus one, one उधर गया तो x ग्रेटर देन इलेवन आ गया। ठीक बात, तो x ग्रेटर देन इलेवन और x थ्री से फाइव, क्या दोनों का कोई इंटरसेक्शन आवा है? नहीं आता है, कोई इंटरसेक्शन नहीं आ रहा है, तो यहाँ पे कोई सॉल्यूशन नहीं मिलेगा। ठीक बात, दूसरा केस देख लेते हैं, वन से थ्री वाला देख लेते हैं। क्या देख लेते हैं, वन से थ्री, वन से थ्री में ये पॉजिटिव, ये दोनों नेगेटिव, तो x minus one तो ऐसे ही खुलेगा, minus x plus three minus x plus five greater than twelve, एक x कट जाएगा, यहाँ बचेगा माइनस एक्स और five plus three eight, eight minus one seven plus seven greater than equal to twelve. तो इसका x को उधर ले जाएं, x is less than equal to minus five. ठीक बात, तो x माइनस फाइव से भाई x is less than equal to minus five, हाँ सही है। तो x less than equal to minus five, x minus five से छोटा है और x वन से थ्री के बीच में है, पॉसिबल है भाई, माइनस फाइव से छोटा और वन से थ्री के बीच में पॉसिबल है क्या? नहीं है पॉसिबल। तो इसमें भी कोई आंसर नहीं आएगा। इसमें देखते हैं x वन से बड़ा, तो ये भी नेगेटिव, ये भी नेगेटिव, ये भी नेगेटिव, तीनों नेगेटिव, तो minus x plus one minus x plus three minus x plus five should greater than twelve. X x x three x हो गया, तो माइनस थ्री एक्स और one plus eight plus five ये हो गया नाइन और ये हो गया ट्वेल्व, तो ये नाइन उधर गया तो ये बचा थ्री, माइनस वन से मल्टीप्लाई करेंगे, साइन ऑफ इनइक्वालिटी क्या हो जाएगा, चेंज, तो x is less than equal to minus one आ गया। अब वन से छोटा है तो माइनस वन से छोटा आ रहा है, भाई वन से छोटा है तो माइनस वन के इक्वल या छोटा आ रहा है, तो ये सॉल्यूशन है क्या? यस, माइनस वन से छोटा मतलब माइनस इन्फिनिटी से माइनस वन।
माइनस इन्फिनेटिव से माइनस वन। यस और नो? तो भाई एक केस इसमें आंसर आया, एक केस इसमें आंसर आया, इसमें आंसर आया सेवन से इन्फिनेटिव, इसमें आया माइनस इन्फिनेटिव से माइनस वन। तो दोनों का इंटरसेक्शन क्या होगा? दोनों का इंटर, सॉरी, दोनों का यूनियन क्या होगा? आंसर होगा माइनस इन्फिनेटिव से माइनस वन यूनियन सेवन से इन्फिनेटिव। तो ये हमारे पास इस क्वेश्चन का आंसर है। मज़ा आया इस क्वेश्चन में, हाँ या ना? तो इनइक्वलिटी चाहे कितनी छोटी हो चाहे कितनी बड़ी हो, उसको सॉल्व करने का फंडामेंटल प्रिंसिपल तो वही है। क्या? मोड खोल दो, या फिर वो जो पहले इससे पिछले लेक्चर में बताया ना वो कर लो। तो मोड खोल दो और इनइक्वलिटी को सॉल्व कर लो, इनइक्वलिटी सॉल्व अपनी हो ही जाएगी। तो इस लेक्चर को तो मैं यहीं इतना रखता हूँ। उम्मीद करता हूँ कि जो प्रॉब्लम्स मैंने कराई हैं ये आपको बढ़िया लगी होंगी। मॉडुलस इनइक्वलिटी में इतनी प्रैक्टिस काफ़ी है, वैसे तो और खूब सारे क्वेश्चन कर सकते हो आप लोग, लेकिन ये सफिशिएंट है, मतलब इससे सारी आइडियाज़ लग गए आपको कैसे कैसे क्वेश्चंस आते हैं। ठीक है जी, तो इस लेक्चर में इतना ही। अगर ये आपको प्रॉब्लम्स पसंद आई है स्पेशली ये वाली, तो इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर देना। Thank you very much.